हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप। यह है Poco x3 pro के अंदर लेटेस्ट CrDroid का 8.6 update, जिसके अंदर मेरे को कुछ नए चेंजेस लगे हैं और जो गेमिंग परफॉर्मेंस है वो कैसी है, स्पेशली इस ROM की। क्या ये जो ROM है ये बेस्ट आपको मिलती है अभी के लिए Poco x3 Pro के लिए, और ये जो अपडेट है वो कैसे परफॉर्म करता है इस डिवाइस के लिए वो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। बट उससे पहले अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज एक रिक्वेस्ट है, सब्सक्राइब कर सकते हो एंड लाइक डेफिनेटली कर। बात करेंगे अबाउट फोन पेज की, तो CrDroid का typical logo, Poco X3 Pro Bhima device यहां पर लिखा है। एंड्रॉइड वर्जन 12L आपको मिलेगा, CrDroid version 8.6 है, जून का सिक्योरिटी पैच लेवल है। उसके बाद सिग्मा कर्नल वर्जन 1.0 आपको मिल जाता है इसका स्टॉक कर्नल, और उसके बाद जो डिवाइस है वो आपका ROM के अंदर सर्टिफाइड है, वाइड वन एल वन आपको मिलेगा। और जो चार्जिंग स्पीड है अठारह थर्टी थ्री वॉट्स है वो कुछ ऐसी है, तो 33 का जो फास्ट चार्जर है वो यहाँ पर वर्क नहीं करेगा। उसके बाद यहाँ पर बात करेंगे इस ROM के अंदर सीपीयू थ्रॉटलिंग ग्राफ को लेके, तो यहाँ पर सीपीयू बिल्कुल भी थ्रॉटल नहीं करता, 1,83,000 के आसपास मैक्सिमम जीआईपीएस और एवरेज है 1,79,000 के आसपास, जो कि आप चेक कर सकते हो। और जो गीक बेंच 5 के स्कोर्स है ना वो आप चेक कर सकते हो, कुछ ये वाले स्कोर्स आपको गीक बेंच 5 के ऊपर मिलेंगे। और इन दोनों को रन करते टाइम और गेमिंग को मैंने जब यहाँ पर जो है ट्राई किया तो इन तीनों के अंदर मैंने जो है थर्मल प्रोफाइल्स को यूज कर रखा है, जो कि आपको बैटरी वाले सेक्शन के अंदर मिलेंगे। अब बैटरी कंजप्शन की बात करेंगे, यहाँ पर मैंने जो है नॉर्मली भी यूज किया और उसके साथ में जो है इसको मिक्स्ड यूज किया है, आप चेक कर सकते हो। ये मिक्स्ड यूसेज है। गेमिंग भी यहाँ पर मैंने टेस्ट की है 90 FPS के ऊपर, तो जो मेरे को एक्टिव ड्रेन मिला 9 टू 10% पर आवर के आसपास है, और जो आइडल ड्रेन है 1.0.1% के आसपास आपको मिलेगा। और डीप स्लीप काफी अच्छे से वर्किंग है, और जो आपका आइडल ड्रेन है ना वो थोड़ा सा कम आपको मिलेगा। रीजन क्या है, यहाँ पर मैंने इसको वाईफाई के साथ में कनेक्ट कर रखा था थ्रू आउट द इस साइकिल, तो कोई भी दिक्कत आपको नहीं आने वाली। जो आपका आइडल ड्रेन होने वाला वो इससे भी कम आपको मिलेगा। नए चेंजेस की बात करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इसके अंदर लॉन्चर आपको मिल जाता है ये वाला CrDroid home name से, तो यहाँ पर आइकन पैक है, होम स्क्रीन है, यहाँ पर ऑलमोस्ट वही ऑप्शंस आपको मिलेंगे, बट एक चेंज आपको यहाँ पर मिल जाएगा, आप देख सकते हो वही ऑप्शंस हैं ग्रिड्स वाले। तो अगर आप चेक करोगे ना, सबसे पहले ऐप ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन की जो स्पीड है वो काफी ज्यादा स्मूथ आपको मिलती है। ROM के अंदर जो एनिमेशन है ना वो काफी ज्यादा सुपर स्मूथ आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, जो कि आप क्लियरली नोटिस कर सकते हो। कोई लैग स्टटरिंग आपको यूआई के अंदर नहीं आने वाला। बट अगर आप देखोगे ये वाला इफेक्ट आपको नया देखने को मिलता है इस अपडेट के अंदर। इसका जो CrDroid का जो रिसेंट्स मेन्यू है ना वो अभी अपडेट हो चुका है कुछ इस तरीके से। सो आप देख सकते हो काफी ज्यादा स्टनिंग लग रहा है, और ये जो चेंज है ना ये मेरे को पर्सनली काफी अच्छा लगा है। अब दूसरा चेंज चेक करवाने से पहले आपको मैं इसका जो है क्विक सेटिंग पैनल को पुल डाउन करते टाइम अगर आप यहाँ पर देखोगे ना तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा स्टटरिंग फील होगा। ये 120 हर्ट्ज के ऊपर आपको नहीं लगेगा। सो आप चेक कर सकते हो, थोड़ा सा आपको दिक्कत यहाँ पर आएगी फर्स्ट टाइम जब आप यहाँ पर जो है इसको पुल डाउन करते हो। उसके बाद आप जैसे इसको मूव करोगे कोई दिक्कत नहीं आने वाली, बट आप जैसे यहां से अभी करोगे ना तो दिक्कत आपको आएगी, थोड़ा सा आपको यहाँ पर स्टटरिंग फील हो सकती है।
आने वाले अपडेट के अंदर मोस्ट प्रोबेबली ये चीज फिक्स हो जाएगी। अब एवोल्यूशन एक्स की तरह यहाँ पर एक और नया चेंज आपको क्विक सेटिंग पैनल के अंदर मिलता है, वो है अगर आप यहाँ पे मूव करते हो ना और टाइल्स के ऊपर आप जैसे प्रेस करते हो तो यहाँ पर हैप्टिक फीडबैक, फीडबैक आपको देखने को मिलेगा। सो आप फील कर सकते हो इस चीज को। सो आप चेक करोगे यहाँ पर ना हैप्टिक्स आपके इनेबल हो चुके हैं। उसके बाद इस सेटिंग के ऊपर आप जैसे ही प्रेस करोगे ना तो CrDroid सेटिंग ओपन हो जाएगी एंड यहाँ पर प्रेस करते टाइम भी आपको हैप्टिक फीडबैक देखने को मिल जाएंगे। सो ये जो चेंज है ना वो आपको नया देखने को मिलता है इस ROM के अंदर। अब इसके अलावा जितने भी चेंजेस है ना वो मैं आपको आगे बताता हूँ, बट उससे पहले इसका जो स्टॉक कैमरा है इसके अंदर सेम बग यहाँ पर प्रेजेंट है। First of all ultra wide work कर रहा है। वीडियो के अंदर आओगे तो फोर के थर्टी एफ पी एस तक मैक्सिमम वीडियो, पोर्ट्रेट मोड आपका वर्किंग है और फोटो के अंदर ए आई एच डी आर वगैरह वाले सब कुछ ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। इवन स्लो मोशन के अंदर आते हो ना तो ये आपका यहाँ पर क्रैश करता है। तो सिर्फ और सिर्फ आपको स्लो मोशन का बग इस कैमरा के अंदर मिलता है जो कि स्टॉक आपका Anx Camera रहता है। तो आप जी कैम ट्राई कर सकते हो, कोई भी 8.1 वगैरह ट्राई कर सकते हो। I think इसके अंदर जो है आपका, अ, स्लो मोशन वीडियोस वर्किंग रहने वाला है वन बाई एट एक्स या फिर वन बाई फोर एक्स के ऊपर। अगर ये वर्जन यहाँ पर वर्क नहीं करता ना तो आप कोई और वर्जन ट्राई कर सकते हो। सो जी कैम के अंदर I think आपका काम हो जाएगा इसके रिगार्डिंग। अब नए चेंजेस की बात करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल सेटिंग के ऊपर आते हैं और यहाँ पर आपको CrDroid सेटिंग के अंदर ना सभी चीजें यहाँ पर सेम मिल जाएंगी और एक जो चीज है ना वो आपको मिल जाती है डेटा यूसेज के रिगार्डिंग। क्विक सेटिंग पैनल के अंदर मैं आपको दिखाता हूँ। तो क्विक सेटिंग पैनल के अंदर ना सबसे पहले बैटरी परसेंटेज के अंदर लेफ्ट और राइट दोनों वाला ऑप्शन आ चुका है और यहाँ पे अगर आप देखोगे एनिमेशन स्टाइल है, डेटा यूसेज आप यहाँ से इनेबल कर सकते हो। तो ये ऑप्शन आ चुका है, क्लियर ऑल नोटिफिकेशन बटन का ऑप्शन है और नीचे अगर आप देखोगे यहाँ पर लॉक स्क्रीन के अंदर वही ऑप्शन हैं, नेविगेशन के अंदर भी सेम वही ऑप्शंस आपको मिलेंगे, बटन्स के अंदर पावर मेन्यू है और यहाँ पर यूजर इंटरफेस के अंदर भी सब कुछ सेम आपको मिलता है जो कि मैंने प्रीवियस वीडियो के अंदर आपको ऑलरेडी बताया है। और ये आपको नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। इवन अगर आप साउंड के अंदर आते हो तो इनकॉल वाइब्रेशन ऑप्शन है, हायर एफपीएस है, गेम स्पेस के ऑप्शंस है ना वो मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या कुछ यहाँ पर वर्क करा है और ये कितना अपडेट हो चुका है और क्या कुछ चीजों की कमी यहाँ पर मे भी हो सकती है या फिर ये जो है बिल्कुल लेटेस्ट आपको अपडेटेड मिलता है। और स्पूफिंग का ऑप्शन मिलता है फोटोज के अंदर, तो वो आप यहाँ पर टेंशन मत लेना। अपडेटर आपका वर्किंग है ओटी अपडेट्स चेकआउट करने के लिए, क्विक टैप है, सिस्टम नेविगेशन में पिल की लेंथ वगैरह आप इंक्रीज कर सकते हो, हैप्टिक फीडबैक ऑप्शन को ऑप्शन मिलेगा और सिक्योरिटी के अंदर फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट दोनों आपके वर्किंग है। Wallpaper एंड स्टाइल के अंदर थीम्ड आइकॉन है, app grids up to six cross ten तक मिलेंगे। डिस्प्ले की बात करेंगे, यहाँ पर आपको मिल जाएगा लाइव डिस्प्ले और इसके अंदर कलर कैलिब्रेशन, कलर प्रोफाइल्स आपको काफी ज्यादा मिलेंगी और पिक्चर एडजस्टमेंट का ऑप्शन है। बाकी वही high touch, high touch polling rate का ऑप्शन ऐड हो चुका है और बैटरी के अंदर, अ, यूसेज आप चेक कर सकते हो 24 आवर्स वाला। थर्मल प्रोफाइल्स आपको मिलेंगे। ऐप्स के अंदर कोई भी डेडिकेटेड गेमिंग डैशबोर्ड आपको नहीं मिलता और साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर भी पर ऐप वॉल्यूम कंट्रोल है। मी साउंड इनहेंसर के अंदर सिलेक्ट सीन या फिर सिनेरियो का ऑप्शन है, हैप्टिक फीडबैक लेवल आप अपने अकॉर्डिंगली कस्टमाइज कर सकते हो। तो ये टिपिकल से ऑप्शन है जिसके अंदर कुछ नए चेंजेस आपको थोड़े थोड़े देखने को मिल जाएंगे। अब ना गेम स्पेस के जितने भी नए फीचर्स हैं, जो चेंजेस है वो मैं आपको बताता हूं इस CrDroid 8.6 के अंदर। सबसे पहले सेटिंग के ऊपर आओगे तो काफी ज्यादा चेंजेस आ चुके हैं। इवन बैटरी का जो यहाँ पर परसेंटेज है वो आप चेक कर सकते हो, टाइमिंग है, डेट वगैरह है, एफपीएस इन्फो है, मोड आपको मिल जाएंगे स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस, बट मैंने इसको जो है गेमिंग टेस्ट करते टाइम यूज नहीं किया। मेमोरी का भी ऑप्शन आपको मिल जाएगा, फोर जी बी यहाँ पर शो करा है मेमोरी अवेलेबल। इवन मैंने बीजीएमआई यहाँ पर ओपन कर रखा है, तो ऑलमोस्ट लेटेस्ट अपडेटेड सभी फीचर्स आपको मिल जाएंगे। आप यहाँ पर जो है इसका एफपीएस चेक कर सकते हो, कुछ इस तरीके से ये वर्क करेगा। अब 90 एफपीएस के ऊपर जो गेमिंग परफॉर्मेंस है ना वो काफी ज्यादा कमाल की आपको मिलती है। जो एक्सपीरियंस है वो काफी ज्यादा अच्छा आपका रहता है। अगर आप यहाँ पर जो है चेक हीटिंग के रिगार्डिंग जो है वरीड हो तो आपका जो टेम्परेचर है डेफिनेटली 45 के आसपास भी चला जाता है। मैंने स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ में यहाँ पर गेमिंग की है 90 एफपीएस के ऊपर, बट जो एक्सपीरियंस था ना वो काफी ज्यादा कमाल का है। ये जो अपडेट है सो फॉर काफी ज्यादा बेस्ट आपको मिलने वाला है। जो परफॉर्मेंस है, जो बैटरी बैकअप है, जो यूआई की ऑप्टिमाइजेशन है, इस ROM के अंदर काफी ज्यादा अच्छी आपको मिलती है। एंड अपडेट्स आते हैं, काफी सारे फिक्सेस आपको इस अपडेट के अंदर मिल जाएंगे। वॉइस कॉलिंग के रिगार्डिंग भी एको वगैरह का इशू था वो भी फिक्स हो चुका है। तो काफी सारे चेंजेस के साथ में ये वाला अपडेट आपको मिलता है जिसको आप डेफिनेटली ट्राई करना। एंड जो परफॉर्मेंस आपको मिलेगी ना 90 एफपीएस के ऊपर, I think आपको किसी भी और ROM के अंदर नहीं मिल सकती। बाकी जी एप्स भी मैं जो है लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर देने की कोशिश करूंगा, आप जो है उनको इंस्टॉल कर लेना। ROM के अंदर कोई भी जी एप्स आपको नहीं मिलते। इस वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो एंड मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर।